हेलो एवरिवन ये है लॉट नमबर 28585 2585 पपकोईल SPM3 का लॉट लॉट की जो क्वांटिटी है वो 182 टन की है वो 182 मेट्रिक टन की कंडिशन वाइज माल दिखा तो उपर से अभी जितना भी माल यह सब दिख रहा है सब अभी लाल है क्यूंकि बारिस का भी सीजन है और ओपन यार्ड में माल यह पड़ा हुआ है तो इसलिए यह लाल दिख रहा है अगर अगर अंधर से कंडिशन देखेंगे मटेरियल की तो अंदर में देखो अंदर से माल साफ निकलेगा अंदर में माल साफ निकलेगा अंदर से कोई परेशानी नहीं है जो है यह उपर में भीगने के चलते है ऐसा आप दिख रहा है और मुस्ट पूरी कंडिशन ऐसी ही है पुरे लॉड की कंडिशन ऐसी ही है बिल्कुल अब कोईल SPM3 यह सेल बोकारो का माल है इसके अंदर 14-26 गेज का थिकनेस का माल निकला है क्योंकि एक क्वाइलिंड का माल है तो गेज का वरियेशन भी आएगा हर एक कोईल के अंदर और चोड़ाई जो है वह 900 से लेके 1420 तक की आएगी कोईल का जो वजन है आप देखी रहे हो मोटा मोटी 600-700 किलो से लेके डेड़ दो टन के असपास का है बिल्कुल सॉफ्ट माल है सर लोट नमबर 28580 पॉपकोईल SPM3 182 मेट्रिक टन का लोट है 182 मेट्रिक टन का अभी थोड़ी सी रेटे ज्यादा लग रही है क्योंकि मटेरियल का क्योंकि बरसातों में जो रेट कम होना चाहिए था वो हुगा नहीं इस बार सो फर्दर अभी और इंक्रिजमेंट क्योंकि आउक्शन सारे तेज हो गए है तो रेट भी स्ट्रॉंग साइट पे ही रहेंगे अभी बागी कंडिशन तो मैंने आपको दिखाई दिया माल का कैसा कंडिशन है उपर का हर एक कोईल का एक चदर आधा चदर जो है वो लाल है क्योंकि बारिस में भीगा भी है कि लॉट नमर अथाइस जार पांसो पिच्चा से अब कोईल स्पी एंट्री सेल वो कारो एक सो ब्यासी टन ओनेटी टू मेंट्री टन का माटेरियल है कंडिशन देखो इस माल की का साहिए माल बिल्कुल अंदर से साफ है दो तिन लेयर में रिंकल है वहां पे झाल